जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश जीके सीरीज में मध्य प्रदेश की कृषि से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। यह MP GK का एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे आप लोगों के एग्जाम में काफी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यदि आप लोग एमपी गवर्नमेंट की किसी भी एग्जाम जैसे MP patwari exam, MP forest exam, MP jail प्रहरी एग्जाम, mp police कांस्टेबल और एमपी एसआई एग्जाम या आबकारी विभाग की भर्ती जो आई है इसकी तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें ताकि MP GK के हर एक क्वेश्चन को आप आसानी से कवर कर सकें। तो चलिए देखते हैं यहां पर आप लोगों का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों को दिया है, भारत में कुल तिलहन के उत्पादन में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है। दिए गए चार ऑप्शंस में से आपको इसका राइट आंसर बताना है और कृषि से संबंधित ही इसका सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट आप लोगों के लिए ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है, आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो यहां पर पूछा है भारत में कुल तिलहन उत्पादन में भारत का मध्य प्रदेश में मतलब भारत में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है, ऐसा पूछा है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थर्ड, पहला स्थान है। भारत के कुल तिलहन उत्पादन में मध्य प्रदेश राज्य का भारत में प्रथम स्थान है। भारत के कुल तिलहन उत्पादन में मध्य प्रदेश का योगदान 27% है, यह भी आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश में मुख्य रूप से राई, सरसों तथा सोयाबीन का उत्पादन किया जाता है जो कि तिलहनी फसलें हैं। मध्य प्रदेश सोयाबीन उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य है, इसलिए मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश या सोया स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से पूछा है निम्न में से किसे सरसों उत्पादन की हांडी कहा जाता है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से किसे सरसों उत्पादन की हांडी कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा दोस्तों? करेक्ट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर तीन, मध्य भारत के पठार को। मध्य भारत के पठार को सरसों उत्पादन की हांडी भी कहा जाता है। सरसों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी दोमट मिट्टी होती है। हाल ही में कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया था कि सरसों उत्पादन के लिए प्रमुख मिट्टी या सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है, तो आपका आंसर होगा दोमट मिट्टी होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है मध्य प्रदेश के किस जिले में सरसों के तेल का कारखाना स्थित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और इसका राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर तीन, मुरैना। मध्य प्रदेश के मुरैना जिले में सरसों के तेल का कारखाना स्थित है। मुरैना जो है दोस्तों यह मध्य प्रदेश राज्य का सबसे उत्तरी जिला है, इसे भी आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश राज्य का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है, यह कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया। आंसर होगा मुरैना। मुरैना जो है मध्य प्रदेश में सर्वाधिक मृदा अपरदन से प्रभावित जिला है, जो कि चंबल नदी के कारण सर्वाधिक मृदा अपरदन से प्रभावित है।
तो यहां पर आपसे पूछा गया मध्य प्रदेश के किस जिले में सरसों के तेल का कारखाना स्थित है, आंसर होगा मुरैना में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा गया, तो यहां पर पूछा है निम्न में से किसे सोया प्रदेश के नाम से जाना जाता है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और यदि आप लोग वीडियो को ध्यान से सुन रहे हैं तो इसी के बीच में मैं आपको आंसर बता चुका हूं, अब तक आप इसका आंसर कर चुके होंगे। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सेकंड, मध्य प्रदेश राज्य को सोया प्रदेश या सोया स्टेट के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश सोयाबीन उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान पर है। सोयाबीन खरीफ की फसल है, एक तिलहनी फसल का उदाहरण है। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल और मध्य प्रदेश के सीएम है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर है मंगू भाई छगन भाई पटेल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आपसे क्या पूछा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है मध्य प्रदेश में सोयाबीन की कृषि सर्वप्रथम किस वर्ष की गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, वर्ष उन्नीस सौ बासठ में। मध्य प्रदेश में सोयाबीन की कृषि सर्वप्रथम वर्ष उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। काफी अच्छे से आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर पूछा है मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम सोयाबीन की कृषि किस जिले में की गई थी? यह क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट होता है, भले ही आप सन याद ना रखें। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, देवास में। मध्य प्रदेश के देवास में सोयाबीन की कृषि सर्वप्रथम की गई थी। सर्वप्रथम सोयाबीन की कृषि मालवा क्षेत्र के देवास जिले में ही प्रारंभ की गई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, यदि आप लोगों ने अभी तक हमारी MP GK की 1250 प्लस बेस्ट MCQ की pdf फाइल download नहीं की है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके download कर सकते हैं, या फिर आप लोग MP GK की प्रीवियस ईयर पेपर में व्यापम के द्वारा अभी तक जितने भी क्वेश्चन आप लोगों से MP GK के पूछे गए हैं इसकी 1800 प्लस बेस्ट MCQ की pdf फाइल download करना चाहते हैं तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आसानी से download कर सकते हैं। ये दोनों ही pdf आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। 1250 वाली जो है ये आप लोगों को टॉपिक वाइज सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ये 1800 प्लस वाली जो MP GK की pdf फाइल है दोस्तों, इसमें व्यापम के द्वारा अभी तक जितने भी MP GK के क्वेश्चन पूछे गए उन सभी को शामिल किया गया है, जो कि आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगी। और इसमें सारे क्वेश्चन के साथ आप लोगों को एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताए गए हैं। एक क्वेश्चन के साथ चार चार एक्स्ट्रा फैक्ट और हर एक जो ऑप्शन होगा उसका भी एक्स्ट्रा फैक्ट आप लोगों को बताया गया है। तो दोनों में से कोई सी भी एक pdf फाइल आप download कर सकते हैं जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके तुरंत इन pdf फाइल को download कर लें। चलिए देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है देश के कुल सोयाबीन उत्पादन में मध्य प्रदेश का कितना प्रतिशत है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, बावन दशमलव दो दो प्रतिशत। देश के कुल सोयाबीन उत्पादन में मध्य प्रदेश राज्य का हिस्सा बावन दशमलव दो दो प्रतिशत है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है मध्य प्रदेश में राज्य सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहां स्थित है? वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है, कांस्टेबल एग्जाम 2017 में पूछा गया प्रश्न है।
मध्य प्रदेश में राज्य सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहां स्थित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड उज्जैन में। मध्य प्रदेश राज्य में सोयाबीन अनुसंधान केंद्र उज्जैन में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहां स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार इंदौर में। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र इंदौर में स्थित है। इंदौर को मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी या औद्योगिक राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। इंदौर को मिनी मुंबई के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है तिल किसकी फसल है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है इनमें से जो तिल होती है तिल्ली, यह किस मौसम की फसल है, किस फसल का उदाहरण है, रबी फसल, खरीफ फसल, जायद फसल या मौसमी फसल का। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड खरीफ फसल का। तिल जो है यह खरीफ फसल का उदाहरण होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है मध्य प्रदेश के किस जिले में अलसी का सर्वाधिक उत्पादन होता है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है मध्य प्रदेश के किस जिले में अलसी का सर्वाधिक उत्पादन होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार रीवा जिले में। मध्य प्रदेश के रीवा जिले में अलसी का सर्वाधिक उत्पादन होता है और अलसी जो है यह रबी फसल का उदाहरण है। रबी की जो फसलें हैं यह शीत ऋतु में बोई जाती हैं, जैसे कि अभी शीत ऋतु में कौन कौन सी फसलें बोई गई हैं, गेहूं, मटर, चना, अलसी इत्यादि, और साथ ही आलू भी। यह सभी क्या है, रबी फसल के उदाहरण हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, तो यहां पर पूछा गया है मूंगफली किसकी फसल है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है जो मूंगफली है यह किस सीजन की फसल है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड खरीफ की फसल है। मूंगफली जो है यह खरीफ अर्थात वर्षा ऋतु में बोई जाने वाली फसल है, तो आपको याद रखना है। और मूंगफली जो है यह एक तिलहनी फसल है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, कपास उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया कपास उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट काली मिट्टी। कपास उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी काली मिट्टी होती है और ये जो कपास है इसका वानस्पतिक नाम गोसिपियम होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा है, कपास उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन चौथा। कपास उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में चौथा स्थान है। मध्य प्रदेश में कपास का 75% क्षेत्र जो है यह निमाड़ क्षेत्र बड़वानी, बुरहानपुर और खंडवा तथा खरगोन के अंतर्गत आता है। इन जिलों को सुनहरे जिलों के नाम से भी जाना जाता है। तो अभी हाल ही में कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया था कि किन जिलों को सुनहरे जिलों के नाम से जाना जाता है, तो आपका आंसर होगा खंडवा और खरगोन जिले को सुनहरे जिलों के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यहां पर कपास का काफी उत्पादन होता है।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और जो आपका खंडवा जिला है यह पूर्वी निमाड़ एवं खरगोन जिला जो है पश्चिमी निमाड़ कहलाता है, इसे भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा है वर्ष 2018 में राज्य के प्रथम जैविक कपास अनुसंधान केंद्र की स्थापना कहां की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड खंडवा में। राज्य के प्रथम जैविक कपास अनुसंधान केंद्र की स्थापना खंडवा में की गई है, क्योंकि खंडवा और खरगोन जो है यह कपास उत्पादन में मध्य प्रदेश में अग्रणी है और निमाड़ क्षेत्र में शामिल है। तो जैविक कपास अनुसंधान केंद्र की स्थापना भी खंडवा में की गई है और इसकी स्थापना खंडवा के भगवत राव मंडलोई कृषि विश्वविद्यालय खंडवा में की गई है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए दोस्तों आप लोगों से क्या पूछा गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है मध्य प्रदेश में गांजा उत्पादन में प्रथम जिला कौन सा है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे हर एग्जाम में पूछा जाता है। एमपी गवर्नमेंट की कोई भी एग्जाम हो आपसे ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। एक गांजा और एक अफीम, ये दो क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। तो मध्य प्रदेश में गांजा उत्पादन में प्रथम जिला कौन सा है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार खंडवा जिला। मध्य प्रदेश में गांजा उत्पादन में प्रथम स्थान खंडवा जिले का है और द्वितीय स्थान जो है वह बुरहानपुर जिले का है। अब इससे एक्स्ट्रा क्वेश्चन हम पढ़ते हैं कि मध्य प्रदेश में अफीम उत्पादन में प्रथम जिला कौन सा है, अगर आपसे पूछा जाता है तब आपका आंसर होगा मंदसौर जिला और सेकंड स्थान पर आता है नीमच जिला। तो देखिए गांजा उत्पादन में प्रथम स्थान है खंडवा जिले का और अफीम उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? मंदसौर जिले का है। ये दोनों ही आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आपसे पूछा है अफीम किसकी एक फसल है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है अफीम किस सीजन की एक फसल है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट रबी। अफीम जो है यह एक रबी फसल का उदाहरण है। रबी की फसलें जो होती हैं शीत ऋतु में बोई जाती हैं। अफीम का उपयोग औषधि के रूप में भी किया जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आपसे क्या पूछा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है अफीम उत्पादन में मध्य प्रथम स्थान मध्य प्रदेश में कौन सा जिला रखता है। तो इसका जो राइट आंसर है मैं वीडियो के बीच में आपको बता चुका हूं, यदि आप वीडियो को ध्यान से सुन रहे हैं तो इसका आंसर आपका आ चुका होगा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन मंदसौर। अफीम उत्पादन में मध्य प्रदेश राज्य में प्रथम स्थान मंदसौर जिले का है और मंदसौर के बाद जो दूसरा स्थान है वह नीमच का है। नीमच जिले में अफीम से औषधि बनाने का कारखाना स्थापित किया गया है। तो हाल ही में कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया था कि प्रदेश का प्रथम एल्कलाइड कारखाना कहां स्थित है, तब आपका आंसर होगा नीमच जिले में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है ब्राउन शुगर और हेरोइन बनाने में किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि ये जो ब्राउन शुगर और हेरोइन होता है ये सब क्या है, नशीली चीजें हैं। आपने मूवीज में भी देखा है दोस्तों। तो ब्राउन शुगर और हीरोइन बनाने में किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन अफीम का उपयोग किया जाता है। ब्राउन शुगर और हीरोइन जैसी नशीली दवाइयां बनाने या नशीली पदार्थ बनाने में अफीम पदार्थ का उपयोग किया जाता है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अफीम का उत्पादन मंदसौर जिले में तथा द्वितीय स्थान पर नीमच जिला आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, मध्य प्रदेश में तंबाकू उत्पादन में प्रथम जिला कौन सा है? अब आपसे तंबाकू उत्पादन में देखिए, गांजा उत्पादन में प्रथम जिला कौन सा है, तब आपसे पूछा जाए तो खंडवा। अफीम उत्पादन में प्रथम जिला कौन सा है, आंसर होगा मंदसौर। और अब आप लोगों से पूछ लिया गया है कि मध्य प्रदेश में तंबाकू उत्पादन में प्रथम जिला कौन सा है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, रीवा जिला। मध्य प्रदेश में तंबाकू उत्पादन में प्रथम जिला जो है यह रीवा जिला है। तंबाकू के उष्णकटिबंधीय जलवायु तथा लाल पीली मिट्टी मृदा जो होती है उपयुक्त तो होती है तंबाकू की खेती के लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों यदि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें यदि एमपी गवर्नमेंट की किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से पूछा है, प्रदेश के कुल गन्ना उत्पादन का लगभग 50% क्षेत्रफल किस जिले के अंतर्गत आता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, नरसिंहपुर जिले के अंतर्गत आता है। प्रदेश के कुल गन्ना उत्पादन का लगभग 50% क्षेत्रफल जो है यह नरसिंहपुर जिले के अंतर्गत आता है। गन्ना जो है एक नगदी फसल का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, मध्य प्रदेश में गन्ना अनुसंधान केंद्र कहां स्थित है? क्या पूछा गया है? मध्य प्रदेश में गन्ना अनुसंधान केंद्र कहां स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, नरसिंहपुर में। मध्य प्रदेश राज्य में गन्ना अनुसंधान केंद्र नरसिंहपुर में स्थित है। इसकी स्थापना बोहानी नरसिंहपुर में की गई है। यह भी आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, मध्य प्रदेश का एकमात्र काफी उत्पादक क्षेत्र किस जिले में है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया मध्य प्रदेश का एकमात्र काफी उत्पादक क्षेत्र किस जिले में है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, बैतूल जिले में। मध्य प्रदेश का एकमात्र काफी उत्पादक क्षेत्र कुकरू ग्राम, क्या नाम है इसका? कुकरू ग्राम जो है यह बैतूल जिले में स्थित है और जो बैतूल जिले के भैंसदेही तहसील में स्थित है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, देश में फलों के कुल उत्पादन में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? फलों के प्रोडक्शन के हिसाब से देश में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, सातवां, जबकि अमरूद के उत्पादन में मध्य प्रदेश का दूसरा स्थान है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से पूछा है, सब्जी उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? सब्जी उत्पादन की बात की गई है तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों तो यह जो है सीजन के मतलब सन के हिसाब से बदलता रहता है। लास्ट ईयर का डेटा जब भी आपसे किया जाता है करंट अफेयर के हिसाब से तो इसका राइट आंसर आपको बताना पड़ता है। अभी अगर बात की जाए तो 2018-19 का जो डेटा बना था उसके अनुसार पश्चिम बंगाल उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़ते हुए देश का प्रथम सब्जी उत्पादक जिला बना, राज्य बना था हमारा मध्य प्रदेश। तो यह आपका तीसरा याद रखना था, ठीक है। तो अभी अगर वर्तमान की बात कर ली जाए कि सब्जी उत्पादन मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है, तीसरा।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 2018-19 के अनुसार प्रथम स्थान पर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा है मसाला उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, चौथा। मसाला उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में चौथा स्थान है। मध्य प्रदेश में मसाला फसलों में मुख्य रूप से मिर्ची, अदरक, लहसुन तथा धनिया का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है फूलों के उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो आपसे पूछा गया फूलों के उत्पादन में, प्रोडक्शन ऑफ फ्लावर्स। तो आपसे पूछा गया है कि इसके उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सेकेंड, चौथा स्थान है। फूलों के उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में चौथा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है मध्य प्रदेश के किस जिले में इजराइल के सहयोग से फूलों की खेती के लिए अनुसंधान केंद्र की स्थापना की जा रही है? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा दोस्तों? तो इसका करेक्ट आंसर होने वाला है option number second, Sehore. Madhya Pradesh के सीहोर जिले में इजराइल के सहयोग से फूलों की खेती के लिए अनुसंधान केंद्र की स्थापना की जा रही है। इस अनुसंधान केंद्र की स्थापना सीहोर जिले के निकट श्यापुर, देखिए ये आप याद रख सकते हैं, इसका नाम चाहे तो जितना कोई जरूरी नहीं है, बस जिले का नाम आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश में फूलों की खेती के लिए अनुसंधान केंद्र की स्थापना सीहोर जिले में की जा रही है। वैसे इसकी स्थापना सीहोर जिले के श्यामपुर में हो रही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है मध्य प्रदेश रेशम के गैर पारंपरिक उत्पादन में देश में किस स्थान पर है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, तीसरे स्थान पर है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश के 25 जिलों में शहतूत रेशम तथा 9 जिलों में टसर रेशम का उत्पादन किया जाता है, यह भी आप लोग याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आपसे पूछा है मध्य प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में किस उर्वरक का उपयोग किया जाता है? तो ये आप लोग मध्य प्रदेश के निवासी हैं तो आप लोग सभी जानते होंगे कि सबसे ज्यादा हम किस उर्वरक का उपयोग करते हैं। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, नाइट्रोजन का। जब आप लोग डीएपी या खाद लेकर आते हैं तो आप देखते हैं कि उसकी बोरी पर क्या लिखा होता है, सबसे बड़े बड़े अक्षरों में नाइट्रोजन लिखा होता है 46%। तो मध्य प्रदेश में कि, किस उर्वरक का सबसे ज्यादा उपयोग किया जा रहा है? नाइट्रोजन का उपयोग किया जा रहा है। मृदा में नाइट्रोजन की कमी के कारण मध्य प्रदेश में नाइट्रोजन उर्वरक का सर्वाधिक उपयोग किया जाता है। इसीलिए आप लोगों से कहा जाता है कि जब हम एक एक साल में अगर दो फसलें ले लें तो उसके बाद जो हमारी तीसरी फसल होती है वह तिलहनी होना चाहिए, क्योंकि तिलहनी फसलों की जड़ों में राइजोबियम जीवाणु पाया जाता है जो कि वायुमंडल से नाइट्रोजन का अवशोषण कर मिट्टी में उसका नाइट्रेट के रूप में स्थिरीकरण करता है। इसलिए प्रत्येक दो फसल के बाद तीसरी फसल हमें कैसी लेना चाहिए? तिलहनी फसल लेना चाहिए, जिससे कि मृदा में नाइट्रोजन की कमी ना हो। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहां पर हमने आप लोगों के लिए क्विज रखी है जिसका आंसर आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है भैंसों की संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो पशुपालन से रिलेटेड यह क्वेश्चन है और कृषि से रिलेटेड एवं मध्य प्रदेश के टॉपिक वाइज जितने भी जीके हैं हम आप लोगों को ऑलरेडी सॉल्व करा रहे हैं। mp gk की टेस्ट सीरीज चल रही है, यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। साथ ही साथ यदि आप लोगों ने अभी तक प्रीवियस ईयर पेपर के mp gk की अठारह सौ प्लस क्वेश्चन की और प्रैक्टिस, मतलब अगर देखा जाए टॉपिक वाइज 1250 प्लस MCQ की pdf फाइल अभी तक download नहीं की है, ये भी MCQ में है, तो आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके download कर सकते हैं। और इस pdf फाइल की खासियत यह है कि इसमें हर एक क्वेश्चन की फुल डिटेल दी गई है आप लोगों को, और साथ ही साथ जितने ऑप्शन आप लोगों को एक क्वेश्चन में देखने को मिलेंगे, जो एक्स्ट्रा तीन ऑप्शन होते हैं उनसे रिलेटेड भी आप लोगों को क्या दी गई है, जानकारी दी गई है, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आप लोगों का भी आने वाली एमपी गवर्नमेंट की एग्जाम में सिलेक्शन हो पाएगा। तो फटाफट वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।